आगे निष्पक्ष और शांतिपूर्वक शहरी निकाय चुनाव करवाने के लिए राज्य चुनाव आयोग ने सर्वदलीय बैठक बुलाई, जिसमें राजनीतिक दलों से सुझाव लिए गए और उन्हें आदर्श आचार संहिता का पालन करने और किसी भी निजी प्रॉपर्टी पर पोस्टर न चिपकाने के निर्देश भी दिए। राज्य चुनाव आयोग ने चुनाव के लिए नियुक्त किए गए ऑब्जर्वर्स की भी बैठक ली। राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह ने बताया कि 19 जून को मतदान का समय सुबह सात बजे से लेकर शाम छह बजे तक रहेगा। उन्होंने बताया कि संवेदनशील और अति संवेदनशील पोलिंग स्टेशन पर वीडियोग्राफी भी करवाई जाएगी। चुनाव आयोग द्वारा राजनीतिक दलों और ऑब्जर्वर्स की बुलाई गई बैठक में किन मुद्दों पर चर्चा हुई, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह से।
राज्य चुनाव आयोग ने आज सर्वदलीय बैठक बुलाई। इस बैठक में राजनीतिक दलों से क्या सुझाव आए और राजनीतिक दलों को क्या निर्देश दिए गए, इस मेरे साथ हैं राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह। इनसे जानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी से आज क्या बातचीत हुई है।
धन्यवाद अनिल। आज जो नगर पालिका और नगर परिषदों के चुनाव के बारे में आज राजनीतिक दलों के साथ सुबह बैठक हुई ग्यारह बजे। उसमें हमने सभी राजनीतिक पार्टियों से सहयोग की अपील की है। उसमें हमने उनसे कहा है कि वो अपने उम्मीदवारों और कार्यकर्ताओं को मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में पूरी जानकारी दें। डिफेसमेंट ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट जो है, anti defacement of property act है, प्राइवेट जो किसी की प्रॉपर्टी है उस पर पोस्टर ना चिपकाए जाएं, उस पर स्लोगनेरिंग ना की जाए, इस तरह के, और चुनाव में पूरा सहयोग दें ताकि हम उसको निष्पक्ष रूप से और निर्बाधित रूप से इसको चुनाव करा सकें। उनके साथ बैठक हुई है।
धनपत सिंह जी, क्या राजनीतिक दलों से कुछ सुझाव भी आए हैं आपके पास?
राजनीतिक दलों से एक सुझाव तो आया था कि जो फॉर्म ए और बी हैं और उसके साथ जो लिस्ट लगती है वो बहुत लंबे, बहुत सारे कागज़ हो जाते हैं, तो वो चाह रहे थे कि शायद इसको अगर डिजिटल सिग्नेचर इसमें मान लिया जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में भी और स्टेट इलेक्शन कमीशन में भी फ़िलहाल वो इंक में साइन करने का ही प्रावधान है। तो अभी तो ओरिजिनल सिग्नेचर के साथ ही वो लिस्ट ली जाती है डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज से, लेकिन इस सुझाव पे विचार करेंगे अगर संभव हुआ तो अगले आने वाले चुनाव में।
धनपत सिंह जी, आज आपने ऑब्जर्वर की भी बैठक ली है, इस बैठक में आपने क्या निर्देश दिए हैं?
हमने आज जो जनरल ऑब्जर्वर हैं जो आईएएस से हैं और पुलिस ऑब्जर्वर्स जो आईपीएस से हैं, उनकी बैठक ली है। तो सभी को उनकी क्या-क्या ड्यूटीज़ हैं और क्या-क्या रिपोर्ट्स उन्होंने टाइम टू टाइम भेजनी है उसके बारे में विस्तार से हमने उनको बताया है। उनके क्या कर्तव्य होंगे उनको क्लियर रूप से बताया है कि जब से वो चुनाव ड्यूटी में आए हैं और जब तक चुनाव संपूर्ण नहीं हो जाते, रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाता, वो इलेक्शन कमीशन के साथ डेपुटेशन पे होंगे और उन्होंने जो भी रिपोर्ट देनी है वो चुनाव आयोग को ही देनी है, वो रिपोर्ट किसी के साथ शेयर नहीं करनी है और उन्होंने पूरा सहयोग करना है। वो हमारे एक, एक किस्म से आ, हमारे आँख कान नाक होंगे वहाँ फील्ड में इन चुनावों के लिए।
धनपत सिंह जी, चुनाव को लेकर क्या तैयारियां हैं और क्या पूरा शेड्यूल रहेगा?
जैसा कि आप जानते हैं, तेईस मई को हमने चुनाव की घोषणा की थी, चौबीस से नोटिफिकेशन शुरू हो गई थी और उसी दिन से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जारी है। आज तीन बजे तक नॉमिनेशन जो है, नामांकन प्रक्रिया का समय है, आज आखिरी दिन है। कल संडे है, कल छुट्टी रहेगी। परसों जो नॉमिनेशंस आए हैं उनकी स्क्रूटनी होगी और उनमें से अगर कोई ठीक नहीं पाया गया तो उनको रिजेक्ट किया जाएगा, फिर एक लिस्ट बनेगी। उसके बाद एक दिन का समय मिलेगा जो लोग अपना नाम वापस लेना चाहते हैं। सात तारीख को फिर फाइनल लिस्ट पब्लिश होगी और सात तारीख को तीन बजे तक जो कोई अगर विड्रॉल वगैरह नहीं होती है या होती है, उसके बाद फाइनल लिस्ट बनने के बाद फिर इलेक्शन सिंबल्स अलॉट किए जाएंगे। तो ये तो अगले तीन चार दिन का प्रोग्राम है, बाकी फिर कन्वेसिंग का टाइम उनका रहेगा। उसमें जो हमारा तो मेन यही रहेगा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है जिला प्रशासन के माध्यम से और जो हमारे आईएएस के और आईपीएस के पुलिस ऑब्जर्वर्स और जनरल ऑब्जर्वर जाएंगे और एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर डीटीसीज लगाएं हर एक ज़िले में, तो वो उस पर एक्सपेंडिचर पर नज़र रखेंगे। और फिर अठारह तारीख को प्रोहिबिशन रहेगा और उन्नीस तारीख को फिर डे ऑफ पोल है ही, आपको पता है, सुबह सात बजे से लेकर शाम को छः बजे तक। उसके लिए पूर्ण व्यवस्था कर ली गई है। सभी से हम जिला प्रशासन से निरंतर संपर्क में हैं। जो जहां किसी को क्लैरिफिकेशन चाहिए होती है वो हम दे रहे हैं, उनको गाइड कर रहे हैं और जहां पे जो संबंधित इसके लिए आवश्यक कार्य हम पूर्ण कर रहे हैं।
धनपत सिंह जी, कितने संवेदनशील बूथ हैं और कितने अति संवेदनशील बूथ हैं और क्या चुनाव आयोग ने वीडियोग्राफी की भी ए, कोई निर्देश दिए हैं?
हाँ, जो संवेदनशील और अति संवेदनशील बूथ हैं वहाँ पे विशेष नज़र रखी जाएगी। अभी संख्या मेरे पास अभी जिलों से अभी नहीं आई है, सोमवार तक उपलब्ध होगी, लेकिन वहाँ पे वीडियोग्राफी करवाई जाएगी। इसके अतिरिक्त वीडियोग्राफर हर एक पुलिस ऑब्जर्वर और जनरल ऑब्जर्वर के साथ एक वीडियोग्राफी की टीम होगी, जहां वो कोई उपद्रव या कोई इस तरह का देखेंगे तो या कोई और कोई अनटुवर्ड इंसिडेंट देखेंगे तो उसकी भी वीडियोग्राफी कराई जाएगी, ताकि अगर कहीं रिपोल की आवश्यकता हो तो उस समय ये चीज़ें काम आएंगी।
ये थे मेरे साथ राज्य चुनाव आयुक्त धनपत सिंह। इन्होंने बताया कि आज पॉलिटिकल पार्टी और ऑब्जर्वरों की उन्होंने बैठक ली है और पॉलिटिकल पार्टी को उन्होंने निर्देश दिए हैं कि आदर्श आचार संहिता का सख्ती से पालन किया जाए। Anil Kumar, total news, Chandigarh.